आपका ये भी कहना है कि किसान आंदोलन के माध्यम से खालिस्तान की मांग उठाई जा रही है, विदेशों में बैठ के लोग फंडिंग कर रहे हैं, इस पूरे आंदोलन को मैनेज कर रहे हैं।
ये तो आप सब भी सुन रहे होंगे कि किसान जहां आंदोलन पे खड़े हैं वहां ट्रैक्टर के ऊपर ए के फोर्टी सेवन मंडा हुआ है, खालिस्तान का झंडा लिखा हुआ है। आज कनाडा में खालिस्तान की मांग की जा रही है, अमेरिका के विभिन्न प्रांतों में की जा रही है, लंदन में की जा रही है। ये क्यों हो रहा है ऐसा? केवल वो माफिया जो विदेशों में बैठे हैं और किसान के नाम पर अपने आप को किसान बताकर आंदोलन करना चाहते हैं, वो तो किसानों को बल्कि उन्होंने मजदूर बना रखा है, भिखारी बना रखा है, और वो लोग ऐश करते हैं विदेशों में बैठकर। ऐसे लोग देश को टुकड़े-टुकड़े करना चाहते हैं। टुकड़े-टुकड़े गैंग भी उनके साथ है, आतंकवादी भी उनके साथ है, खालिस्तानी भी उनके साथ है। देश का हित चाहने वाला किसान अपने घरों पे बैठा।
आपके समर्थक आरएलपी के सांसद हनुमान बेनीवाल अपना समर्थन वापस लेने की धमकी दे रहे हैं कृषि विधेयक पारित होने के बाद।
वो उनकी अपनी मर्जी है, उनकी अपनी सोच है, वो अपनी सोच को ही लागू करते हैं और अपने विचार पर ही वो चलते हैं। तो उनको हो सकता हो कि ऐसा करने में उनको हित नजर आता हो।
गहलोत सरकार के दो साल कार्यकाल पूरे हो गए, सरकार जश्न मना रही है, क्या कहेंगे?
अफसोस है कि सरकार जश्न मना रही है। एक तरफ त्राही त्राही हो रही है स्वास्थ्य की, एक तरफ त्राही त्राही किसान कर रहे हैं, एक तरफ देश की महिलाएं अपने आप को सुरक्षित महसूस नहीं कर रही, हमारे दलित लोग उत्पीड़ित हो रहे हैं। ऐसी स्थिति में केवल मात्र भारत सरकार की योजनाओं का नामकरण गांधी परिवार, नेहरू परिवार पर करते हुए केवल मात्र वो तुष्टिकरण की राजनीति कर रहे हैं। बाकी किसी भी क्षेत्र में भ्रष्टाचार को रोज देख लीजिए, उनके अधिकारी किस तरह से पकड़े जा रहे हैं, महिलाओं पर किस तरह से रोज की रोज अत्याचार हो रहे हैं, दलितों पर किस तरह के अत्याचार की अभी घोड़ी पे नहीं चढ़ने दिया, ये तो अभी देखा है आपने ग्यारह तारीख की शादियों में कि दूल्हे को उतार के पीटा, और ऐसा राज पोपाबाई का राज है, वो कुछ भी करो।
दौसा सांसद जसकौर मीणा जिनका कहना है कि किसान आंदोलन के माध्यम से खालिस्तान की मांग उठाई जा रही है और कांग्रेस इन किसानों को बरगलाने में लगी हुई है। खालिस्तान के लोग कनाडा में, अमेरिका में बैठकर इस आंदोलन को मैनेज कर रहे हैं, इसके लिए फंडिंग कर रहे हैं। जब ये विधेयक किसानों को आबाद करेगा, इससे किसानों की फसल पैदा होने से पहले उनकी कीमत तय होगी। ईटीवी भारत के लिए दिनेश तिवारी, दौसा।